ज़िंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। मैं समझता हूँ कि नोटरी के इतिहास में आज महाराष्ट्र के आवेदकों का आज एक सुनहरा दिन है। ये उनका उनका आज दिन है। चूँकि नोटरी पोर्टल पर महाराष्ट्र का भी आ, आज से पोर्टल पर उनका नाम महाराष्ट्र राज्य का शो करने लगा है, हिमाचल प्रदेश का भी शो करने लगा है। तो कुल मिलाकर कहें तो पांच राज्यों का अब नोटरी पोर्टल पर डॉक्यूमेंट सबमिट का कार्य होना जारी अब हो चुका है। एक में आप जानते ही हैं गुजरात था, उसके बाद दूसरे नंबर पर राजस्थान था, फिर उत्तराखंड था। लेकिन अब क्या है कि हिमाचल प्रदेश के साथ साथ महाराष्ट्र के आवेदकों का भी प्रक्रिया शुरू हो चुका है। अब भारत के अन्य राज्यों का जो जिज्ञासा है कि उनके राज्य का कब, अब उनके राज्य का नोटरी पोर्टल पर कब से डॉक्यूमेंट सबमिट होगा, यानी कब से उनका, उनके राज्य का वहाँ पर शो करना शुरू होगा। तो इसको समझने से पहले जो एक बातें समझना है कि नोटरी का जो प्रोविजनल लिस्ट जारी हुआ या कहिए रिजल्ट जारी हुआ, वो तकरीबन दो दिन, चार दिन, पाँच दिन के सभी डिफरेंस में था। तो मैं बारी बारी से बता दूं, गुजरात का जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था वो एक मार्च 2024 को हुआ था, हिमाचल प्रदेश का एक मार्च 2024 को, राजस्थान का भी एक मार्च 2024 को हुआ था। फिर अगला नंबर था बिहार का, बिहार का 8 मार्च 2024 को, झारखंड का भी 8 मार्च 2024 को रिजल्ट इशू हुआ था। फिर 15 मार्च 2024 को चंडीगढ़ का हुआ, उत्तराखंड का भी 15 मार्च 2024 को, महाराष्ट्र का भी 15 मार्च 2024 को हुआ, असम का 15 मार्च 2024 को, उड़ीसा का 15 मार्च 2024 को। फिर गोवा था, गोवा का रिजल्ट 16 मार्च 2024 को, दिल्ली को 16 मार्च 2024 को, हरियाणा का 16 मार्च 2024 को, पंजाब का 14 पाँच 2024 को, एमपी का 14 पाँच 2024 को, यूपी का 14 पाँच 2024 को, वेस्ट बंगाल का 14 पाँच 2024 को, केरला का 14 पाँच 2024 को। इस प्रकार से रिजल्ट पब्लिश किए गए थे। तो अब चूँकि क्या है कि अब जो अन्य राज्य है आप निश्चित ही समझ सकते हैं। मैं समझता हूं कि फिर बारी बारी से अन्य राज्यों का भी जिस प्रकार से आज महाराष्ट्र, हिमालय, हिमाचल प्रदेश को जोड़ा गया है, उसी प्रकार से अन्य राज्यों का भी जोड़ा जाएगा। अब जो नोटरी आवेदकों के लिए जो आगे चैलेंज है वो चैलेंज इस प्रकार है, चूँकि बहुत से नोटरी आवेदकों का कमेंट आता है कि सर उस पर क्या लोड करना है, ओरिजिनल करना है या डॉक्यूमेंट या जेरोक्स करना है। तो जैसा कि आप जानते हैं, आपने जो नोटरी सेल में जो आप बाय पोस्ट आपने डॉक्यूमेंट भेजा था, कुछ आपने उसमें ओरिजिनल्स भेजा था, कुछ जेरोक्स भेजा था। तो जो आप ओरिजिनल भेज चुके हैं उसके लिए तो कुछ कहना ही नहीं है। जो भी अब आपके पास डॉक्यूमेंट है, चाहे ओरिजिनल है या उसका जेरोक्स है, आप अगर आपके पास ओरिजिनल है तो ओरिजिनल का जो भी है उसको लोड करें, अगर जेरोक्स बच जाता है तो जेरोक्स लोड कर दें। इस प्रकार से मैं समझता हूँ कि नोटरी सेल जो भी आपसे डिमांड करता है कृपया आप करते जाएं और आपका, आप इसके प्रति मुस्तैद रहें और आपका जो स्टेटस है स्टेटस को चेक करते रहें कि अभी एक्टिव बता रहा है या इनएक्टिव बता रहा है या डॉट डॉट बता रहा है, तो इस प्रकार से आपका कल्याण हो सके। और मैं आपको एक और जानकारी देना चाहता हूं, चूँकि मैंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मैंने संपूर्ण भारत के नोटरी आवेदकों के कल्याण के लिए कार्य में प्रगति लाने के लिए आवेदन डाला था, तो प्रधानमंत्री ऑफिस का आज तक जो रिजल्ट है अंडर प्रोसेस है। उसके अलावा राष्ट्रीय मानवाधिकार का वो भी समझिए तो एक तरह से अंडर प्रोसेस है। तो मैं समझता हूँ कि आपने एडवोकेट NOTARY ADVOCATE एसोसिएशन में आपने जुड़ने का जो आपने कोशिश किया, आपने जुड़ा, उसी का परिणाम है कि अब नोटरी सेल इस बात को समझ गई है, अब उसको एहसास हो चुका है कि नोटरी जो भी आवेदक है वो कंसस है, एक्टिव है। अब उनका अगर समय से कार्य नहीं होगा तो ये किसी भी स्तर पर जा सकते हैं। तो इस प्रकार से ये जो प्रधानमंत्री ऑफिस का जो स्टेटस अंडर प्रोसेस बता रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री ऑफिस नोटरी सेल पर ज़रूर दबाव बनाई है और ऐसा हुआ है कि हम सबों को एक सूत्र में बंधने के कारण। तो ऐसे नोटरी के आवेदक जो ग्रुप में जुड़े, मैं उनको धन्यवाद देता हूं। और अब चूँकि क्या है कि अब मैं समझता हूं जो पूर्व में जो भी समस्याएं थी, अब उस तरह का चैलेंज हमारे आपके सामने आने नहीं जा रहा है, क्योंकि हमारा या आपका अब अनुभव बढ़ चुका है। अब जो भी नोटरी से जुड़े आवेदक हैं वो कंसस हो गए हैं, वो जागरूक हैं, वो सतर्क हैं अपने कार्य के प्रति और आने वाले दिनों में और भी इसमें कुछ परिवर्तन देखने को मिलेंगे और भी इसमें कुछ सुधार देखने को मिलेंगे। तो अभी फ़िलहाल जो हमारे आपके पास जो चैलेंज है, चुनौती है कि जिनका, जिनके स्टेट का नोटरी पोर्टल पर नाम आ गया है, वो कृपया अपना डॉक्यूमेंट सबमिट कर दें और सजग रहें। दूसरी ओर जिनका नाम आने वाला है, कृपया आप ग्रुप से जुड़े हुए रहें NOTARY ADVOCATE एसोसिएशन से, जिसका मैंने नंबर भी जारी कर दिया था six two double zero double six two seven seven three. आप इस ग्रुप में जुड़कर रहें और जो ही किसी भी राज्य का नोटरी पोर्टल पर जो ही स्टेट का नाम आता है, डॉक्यूमेंट लेना शुरू होता है, आपको सूचना दे दिया जाएगा। तो मैं जो महाराष्ट्र के जो भी आवेदक हैं, हिमाचल प्रदेश के जो भी आवेदक हैं, मैं उनको धन्यवाद देता हूं कि आपने ग्रुप से जुड़कर आपने बहुत अच्छा कार्य किया और आपके सहयोग से प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में राष्ट्रीय मानवाधिकार में जो कंप्लेन किया गया, मैं समझता हूँ आपने भी कंप्लेन किया, उसी का आज असर है कि नोटरी सेल पर दबाव होता दिख रहा है। तो अब भविष्य में हमारे आपके साथ किसी प्रकार से अनुचित न हो, किसी प्रकार का समस्या न हो, उससे जूझने के लिए NOTARY ADVOCATE एसोसिएशन कार्य करती रहेगी। तो आगे देखिए, चूँकि अभी पाँच स्टेट्स का जो भी डॉक्यूमेंट है लोड होना शुरू होने हो गया है। अब आगे देखिए कि अब कौन सा नया स्टेट इसमें फिर जुड़ेगा। मुझे ऐसा लगता है कि इसी प्रकार से अन्य स्टेट का भी नाम बहुत जल्दी जुड़ेगा और उनका पोर्टल बहुत जल्दी खुलेगा। घबराने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी नोटरी के आवेदक हैं सभी हमारे परिवार के सदस्य हैं, सभी हमारे ही जैसे हैं। मुझे याद है कि जो भी वकील बने हैं, क्या है कि बहुत चुनौती का सामना करने के बाद बने हैं, उसमें मैं भी एक हूँ। चूँकि मैं अपने घर से सबसे पहला वकील हूँ जो बहुत जिद करने के बाद मैंने बना। मेरे पास वकील बनने के लिए पैसे नहीं थे, साधन नहीं थे, लेकिन ऐसा हुआ कि चूँकि ऐसा ऐसा समस्या क्रिएट किया गया कि मजबूर होके एलएलबी करना पड़ा। और मैं जिस मुसीबत में, जिस समस्या का समाधान, जिस समस्या को सहते हुए मैं वकील बना, मुझे एहसास हुआ कि क्यों नहीं हमारे जैसे और भी जो मजदूर हैं उनके हक अधिकार का भी रक्षा किया जाए। इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने शुरू में क्या किया कि आपके लिए, आप में जागरूकता आए इसके लिए कुछ वीडियो बनाना शुरू किया। फिर NOTARY ADVOCATE एसोसिएशन अखिल भारतीय स्तर पर, ऑल इंडिया स्तर पर बनाने का कोशिश किया और आप लोगों का भी इसमें सहयोग आया, आप लोगों ने भी सहयोग दिया। तो मैं समझता हूं कि आपका और ये मेरा जिम्मेवारी है कि जो भी वकील बनते हैं, मैं भली भांति जानता हूं उनको बहुत से संघर्षों का सामना करके इसमें आना पड़ता है। फिर क्या होता है कि 10 साल प्रैक्टिस पूरा होता है तो नोटरी के आवेदक बनते हैं। फिर जो आपके हमारे साथ जो चुनौती है, आप हम सभी इससे वाकिफ़ हैं। तो कहना यह है कि नोटरी का एक भी आवेदक लाइसेंस से वंचित नहीं होना चाहिए। अगर ग्रुप में किन्हीं का मैसेज आता है तो मैं देखता हूं कि बहुत से नोटरी के आवेदक हैं, उनको हेल्प करते हैं और भविष्य में भी इसको जारी रखेंगे। तो यही मेरा कहना है कि अब अन्य राज्यों के जो भी नोटरी आवेदक को बिजनेस प्रमाण पत्र इशू हो जाएगा, उनसे निवेदन है कि इशू होने के बाद भी आप NOTARY ADVOCATE एसोसिएशन के महत्व को आप समझेंगे और समय-समय पर एक दूसरे को मदद करेंगे। तो आज का जो दिन है महाराष्ट्र और हिमाचल प्रदेश के लिए स्पेशल दिन है। तो महाराष्ट्र और हिमाचल प्रदेश या अन्य जो भी राज्य हैं, मैं उनको धन्यवाद देता हूं और नोटरी आवेदकों से निवेदन करता हूं कि आप किसी भी नोटरी जो आवेदक हैं उनसे ईर्ष्या मत पालें, आप उनसे नफरत नहीं करें। जो भी नोटरी है सभी एक ही परिवार के सदस्य हैं और देर सवेर अन्य राज्यों का भी नोटरी पोर्टल ज़रूर शो करने जा रहा है, आपका भी करेगा। क्योंकि बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल या अन्य जो भी मैंने बताया है सबों का धीरे धीरे क्या होगा कि इसी प्रकार से नोटरी पोर्टल पर स्टेट का नाम शो करता जाएगा, आप डॉक्यूमेंट सबमिट करते जाएंगे और नोटरी प्रमाण, प्रैक्टिस प्रमाण पत्र आपको मिलता चला जाएगा। तो अब जो भी राज्य के हैं कृपया आप धैर्य से रहें, लेकिन बैट एंड बाज की स्थिति में रहें और एक दूसरे को सहयोग करते रहें। तो मैं महाराष्ट्र के आवेदकों को, हिमाचल प्रदेश के आवेदकों को मैं दिल से धन्यवाद देता हूं, क्योंकि आप भी हमारे एक परिवार के सदस्य जैसे हैं। आप नोटरी का जो भी डॉक्यूमेंट है शांतिपूर्वक सबमिट करिए और आने वाले और भी जो स्टेट का जो पोर्टल पर नाम आएगा उनको भी सहयोग करते रहिए। चलिए, ये चैनल आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।